Hi guys, welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर यार हम लोग बात करने वाले हैं फूड लाइसेंस के बारे में। जी हाँ, कि फूड लाइसेंस आखिर होता क्या है, कितने टाइप के लाइसेंस होते हैं, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, कितनी आपको कॉस्ट और फीस यहाँ पे गवर्नमेंट को पे करनी पड़ेगी फूड लाइसेंस निकालने के लिए, और ऑनलाइन मैं पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप। तो गाइस, अगर आप एक बिगनर है और फूड लाइसेंस या fssai license के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो ही सिंपली काफ़ी है, क्योंकि मैं यहाँ पे सारी चीज़ें एक ही वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए कवर कर। गाइस, वीडियो को शुरू करने से बताना चाहूंगा, अगर आप लोग हमारे एक्सपर्ट्स के थ्रू यहाँ पे अपना फूड लाइसेंस निकलवाना चाहते हैं बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर, लिंक जो है आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि फूड लाइसेंस की रिक्वायरमेंट आखिर किनको होती है। तो देखिए, जो भी फूड बिजनेस के ऑपरेटर होते हैं, मतलब सिंपल सी एक लाइन के अंदर बात कहूँ कि भाई जिसको भी फूड रिलेटेड बिजनेस यहाँ पे स्टार्ट करना है उसको ये 14 डिजिट का सिंपली यहाँ पे परमिट चाहिए होता है, जिसको हम लोग fssai license यहाँ पे कहते हैं। आपका जो fssai license होता है उसका सिंपली जो है गवर्नमेंट को मतलब ये मतलब होता है कि गवर्नमेंट यहाँ पे जो है जो फूड आइटम होता है उनके जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उसकी कुछ सर्टेन क्वालिटी को यहाँ पे चेकआउट करता है और वो इंश्योर करते हैं कि जिसके पास में भी फूड लाइसेंस है एटलीस्ट वो अपने जो फूड आइटम जो एंड कंज्यूमर को दे रहा है वो एटलीस्ट स्टैंडर्ड यहाँ पे प्रोडक्ट्स है। आपका इस बात करते हैं यहाँ पे फूड लाइसेंस में किस किस टाइप के यहाँ पे लाइसेंसेस होते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन टाइप के लाइसेंस होते हैं और ये टोटली डिपेंड करेगा कि यहाँ पे आप किस कैटेगरी के अंदर फॉल करते हैं, जो कि डिपेंड करता है कि आपका टर्नओवर यानी कि आपकी सेल कितनी यहाँ पे जो है पूरे साल भर के अंदर जनरेट हो रही है। तो गाइस अगर आपका एनुअल जो टर्नओवर है अगर वो 12 लाख रुपए का है, अब यहाँ पे एनुअल टर्नओवर तो वैसे काउंट होता है एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो कि अप्रैल से मार्च के बीच में चलता है। तो अगर आप बिजनेस अपना जस्ट शुरू कर रहे हो तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे फर्स्ट कैटेगरी के अंदर फॉल करेगा कि 12 लाख रुपए से अगर आपका टर्नओवर कम है तो यहाँ पे आपको बेसिक लाइसेंस यहाँ पे अप्लाई करना पड़ता है। जिनका टर्नओवर भी यहाँ पे 12 लाख से तो अबव होता है लेकिन 20 करोड़ के नीचे वो स्टेट लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और जिसका टर्नओवर भी यहाँ पे 20 करोड़ के बियॉन्ड है वो यहाँ पे सेंट्रल लाइसेंस भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ में गाइस यहाँ पे लेट सपोज अगर आपकी एक फ्रेंचाइजी है, मतलब मल्टीपल स्टेट में अगर आप बिजनेस को चला रहे हैं अपने फूड बिजनेस को, तो उस केस में डायरेक्टली आप सेंट्रल लाइसेंस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। टर्नओवर की भी ऐसी कोई यहाँ पे कंडीशंस वगैरह नहीं है। लेकिन अगर आप अपने शहर से यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं, छोटी सी जगह से स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये टर्नओवर की लिमिट को देखकर ही आपको अपना जो लाइसेंस है वो यहाँ पे डिसाइड करना है कि मेरे को बेसिक चाहिए या फिर स्टेट का चाहिए या फिर सेंट्रल का चाहिए। देखो अगर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ तो तीन मेन यहाँ पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। एक तो आपका पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, तो उसको सिंपली स्कैन कर लो, जेपीजी, पीएनजी, पीडीएफ किसी भी फॉर्मेट के अंदर आप ले सकते हो। तीन एमबी के यहाँ पे फाइल साइज जो है नीचे होनी चाहिए। सेकंड थिंग है आपका आइडेंटिटी प्रूफ, जिसके अंदर PAN card, Aadhaar card, voter ID ये सब चल जाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर। तीसरी गाइस चीज है प्रूफ ऑफ प्रीमाइस। प्रीमाइस का मतलब यह है कि जहां पे भी आप वो जो फूड बिजनेस शुरू करना चाह रहे हो तो उस प्रीमाइस का आपको एक इलेक्ट्रिसिटी बिल कॉपी लगाना पड़ेगा। अगर आपके नाम पे नहीं है तो साथ में एक एनओसी चाहिए होगी, और अगर आपके पास में एक एग्रीमेंट बना हुआ है, कॉमर्शियल रेंट एग्रीमेंट बना हुआ है, तो बहुत ही बढ़िया बात है। तो ये तीन डॉक्यूमेंट आपको बेसिकली यहाँ पे फूड लाइसेंस के लिए रिक्वायरमेंट होते हैं। साथ में गाइस यहाँ पे कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट भी चाहिए होते हैं, लेकिन ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका किस टाइप का बिजनेस है।
इवन रिसेंटली यहाँ पे गवर्नमेंट ने आप देख सकते हैं एक सर्कुलर निकाला हुआ है यहाँ पे मार्च 2021 के अंदर, जिसके अंदर ये पूरी लिस्ट दी हुई है कि अगर आपका बिजनेस मान लीजिए डेयरी से रिलेटेड है तो कुछ आपसे एडिशनल डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, अगर आपका बिजनेस इससे रिलेटेड है, बट ये टोटली डिपेंड करता है on the nature of the business. So guys अब बात करते हैं भाई फीस कितने लगने वाली है। तो देखिए फीस इसकी शुरू हो जाती है सौ रुपए से। जी हाँ, अगर मैं बेसिक FSSAI लाइसेंस की बात करूं, कोई सा भी बिजनेस आपका क्यों ना हो, आपका सौ रुपए यहाँ पे लगने वाला है। इसके अलावा अगर आप स्टेट का लाइसेंस लेना चाहते हो तो उसकी जो कॉस्ट है वो दो हज़ार रुपये से पाँच हज़ार के बीच में रहती है, जो कि डिपेंड करती है कि आपका नेचर ऑफ बिजनेस क्या कौन सा है और आप क्या कर रहे हैं। इसके अलावा जो सेंट्रल लाइसेंस है उसकी भैया कॉस्ट फिक्स है, सात हज़ार पाँच सौ रुपये की आपको गवर्नमेंट फीस देनी पड़ेगी। तो गाइस ये तो हो गई गवर्नमेंट फीस, तो ये आपको तभी पे करनी है जब आप खुद से यहाँ पे करते हैं। और अगर आप मान लीजिए किसी प्रोफेशनल को हायर करते हैं तो आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा जो है प्रोफेशनल फीस भी देनी पड़ती है, जो टोटली डिपेंड करता है कि आप किस प्रोफेशनल के साथ में जा रहे हैं। और मार्केट के अगर मैं रेट्स की बात करूं तो मार्केट में पांच सौ रुपए से लेकर यहाँ पे पांच हजार रुपए तक प्रोफेशनल बेसिकली चार्ज करते हैं फूड लाइसेंस बनवाने के लिए। चलिए गाइस हम लोग हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। तो पहले आपको इस लिंक के ऊपर जाना पड़ेगा, ये लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे अप्लाई लाइसेंस रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Apply for licence and registration के ऊपर सिंपली क्लिक करना है और सबसे पहले आपको चूज करना है यहाँ पे स्टेट। उसके बाद में जैसे मैं ये स्टेट चूज कर लेता हूँ राजस्थान। आपका यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे और लोग ना गलती यहीं पे करते हैं, तो यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है। यहाँ पे चार पांच कैटेगरी दी हुई है, ऊपर है मैन्युफैक्चर, ट्रेडर है, फूड सर्विस है। तो आपका जो 80% बिजनेस है उनका काम, काम जो है मैन्युफैक्चर और ट्रेडर, इन दो कैटेगरी के अंदर यहाँ पे खत्म हो जाने वाला है। मान लो अगर आप एक मैन्युफैक्चर हो, अगर आप इन सब में से कोई प्रोडक्ट बनाते हो तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे जैसे आप प्लस के ऊपर क्लिक करोगे, हर प्रोडक्ट के आगे मतलब जो नेचर ऑफ बिजनेस है उसके आगे लिखा हुआ है कि इस यूनिट के अंदर क्या क्या चीजें फॉलो करती है। जैसे डेयरी यूनिट्स हो गया तो डेयरी का प्रोसेसिंग हो गया, हैंडलिंग हो गया, प्रोसेसिंग हो गया, manufacturing, packing, sorting, distribution, transmission of milk and milk products हो गया। तो अगर आप इन चीजों के अंदर डील करते हैं तो आपको इस कैटेगरी के अंदर जाना है। लेकिन लेट सपोज अगर आप एक कोई भी जनरल मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो जो इनमें से कुछ भी नहीं है, तो सिंपली आप जनरल मैन्युफैक्चरिंग को चूज कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप एक रिटेलर हो, ट्रेडर हो, तो यहाँ पे आपको रिटेलर का भी ऑप्शन मिल जाने वाला है। तो गाइस रिटेलर भी यहाँ पे आप जो भी चीजें सेलेक्ट करोगे, देखो उसके आगे सब कुछ लिखा हुआ है कि रिटेल के अंदर क्या इंक्लूडेड है, डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर क्या इंक्लूडेड है, होलसेलर के अंदर क्या इंक्लूडेड है। तो यहाँ पे आप जो कैटेगरी सेलेक्ट करोगे ना उसी के अगेंस्ट में आपको आगे जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने पड़ते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली यहाँ पे रिटेल की कैटेगरी सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब आप कोई सी भी कैटेगरी सेलेक्ट करोगे ना, आपको तीन ऑप्शन पूछेगा, आपको बेसिक चाहिए, स्टेट का चाहिए, फिर सेंटर का चाहिए, जो कि टर्नओवर के ऊपर डिपेंड है। तो यहाँ पे सिंपली मैं अपना बेसिक अप्लाई करना चाहता हूँ तो turnover up to twelve lakh rupees per annum यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में गाइस यहाँ पे सिंपली प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे click here to apply for the registration of all business, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे कोई भी लॉगिन का सिस्टम नहीं है, पहले जरूर था लेकिन अब हट चुका है। तो यहाँ पे पहले आपको एप्लीकेशन फिलअप करनी है, उसके बाद में आपका एक यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे जनरेट होता है। सो गाइस सबसे पहली बात यहाँ पे आपको डालना है नेम ऑफ द एप्लीकेंट और द कंपनी, स्लैश कंपनी लिखा हुआ है। तो अगर मान लो अगर आप एक प्रोप्राइटर हो बेसिकली, तो आपकी प्रोप्राइटरशिप फर्म का जो नाम होगा X Y Z foods companies या F X Y Z food truck जो भी है बेसिकली वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। लेकिन लेट सपोज गाइस आपने प्रोप्राइटरशिप फर्म वगैरह नहीं बनवा रखी है, आप खुद ही जो है एक इंडिविजुअल पर्सन हो, तो यहाँ पे आप अपना पर्सनल नाम भी डाल सकते हैं, वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आपकी पार्टनरशिप फर्म है तो यहाँ पे आप पार्टनरशिप फर्म का नाम डाल सकते हैं और साथ में नीचे डेजिग्नेशन भी दी हुई है कि इस यहाँ पे सर्टिफिकेट को कौन अप्लाई कर रहा है। तो गाइस मैंने यहाँ पे अपनी प्रोप्राइटरशिप फर्म का नाम डाल दिया है। नीचे आपको सामने नीचे आपको डालना है सिंपली यहाँ पे एड्रेस, और ये एड्रेस वहां पे डलेगा जहां पे आपका फूड का जो बिजनेस है वो लोकेटेड है। हो सकता है आपकी तीन चार ब्रांच हो, लेकिन यहाँ पे आपको सिंपली अपने जो रजिस्टर्ड ऑफिस है उसी का यहाँ पे एड्रेस डालना है। उसके बाद में गाइस नीचे पूछेगा आपसे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, अगर आपका ऊपर वाला एड्रेस यहाँ पे सेम है तो आप सिंपली येस कर दीजिए, तो अपने आप ही यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस फिलअप हो जाएगा। उसके बाद में गाइस कॉन्टैक्ट डिटेल्स मांगता है, तो इसके अंदर आप अपना simply mobile number, email ID डालिएगा। ध्यान रखिएगा ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी करेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि इसी के ऊपर आपका सर्टिफिकेट जब इशू होगा तो आपको यहाँ पे अलर्ट मिलने वाला है। उसके बाद में गाइस कॉन्टैक्ट पर्सन में सिंपली आपको अपना नाम डालना है। फिर उसके बाद में ईयर्स, कितने साल के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। वैसे मैक्सिमम आप पांच साल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सिंपल सी बात है एक साल की फीस यहाँ पे सौ रुपए, तो जैसे आप साल बढ़ाएंगे ऑटोमेटिकली फीस भी यहाँ पे बढ़ती जाएगी। लेकिन देखिए अगर आप एक स्टार्टअप चला रहे हैं, जस्ट स्टार्टिंग कर रहे हैं, आपको पता नहीं है लॉन्ग टर्म विजन कि मेरा बिजनेस चलेगा नहीं चलेगा, तो उस केस में डेफिनेटली आप यहाँ पे एक साल के साथ में जा सकते हैं। फिर एक साल के बाद में आप इस लाइसेंस को जो है बेसिकली रिन्यू वगैरह भी करा सकते हैं, तो वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में गाइस नीचे पूछता है आपको details of the food item, जो फूड आइटम आप यहाँ पे मैन्युफैक्चर करने वाले या फिर बेचने वाले हो, तो यहाँ पे कई सारे फूड आइटम की कैटेगरी बेसिकली यहाँ पे दी हुई है, तो उसमें से आपको यहाँ पे एक कैटेगरी सिंपली चूज करनी पड़ती है। तो देख सकते हैं गाइस मैंने यहाँ पे कन्फिगर करके सिंपली यहाँ पे सेव और ऐड करवा दिया है। उसके बाद में नीचे आता है फूड सेफ्टी मित्र डिटेल्स, ये एप्लीकेबल नहीं है वैसे, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना, आप इसको सिंपली ब्लैंक छोड़ना है। उसके बाद में अदर डिटेल्स आएगा, तो कब आपने बिजनेस शुरू किया था वो डेट यहाँ पे आपको सिंपली डालनी है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आता है सोर्स ऑफ वाटर सप्लाई, यानी आप जो बिजनेस चला रहे हैं उसके अंदर जो वाटर सप्लाई है, क्योंकि कई बार क्या होता है कोई कोई लोग जो है मिनरल वाटर वगैरह का बिजनेस खोलते हैं, उसके अंदर भी कई बार FSSAI का लाइसेंस वगैरह चाहिए होता है, या फिर कोई ऐसा बिजनेस होता है केमिकल मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड, तो वहां पे वाटर सप्लाई आपकी खुद की प्राइवेट है, पब्लिक है या फिर अदर्स है, तो वो आपको यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट करना है। उसके बाद में जो इलेक्ट्रिसिटी का जो पावर है वो भी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फूड आइटम के अंदर कोई भी काम में आ रहा है नहीं आ रहा है, तो उस केस में भी आपको यस और नो यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट करना है। जैसे आप यहाँ पे सेव और नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक लॉगिन आईडी जनरेट हो चुका है। ये हर केस में एक बार नया लॉगिन आईडी जनरेट करेगा। पासवर्ड यहाँ पे आपको खुद सेट करना है और बाकी ऊपर आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पूछेगा, बिलोंग्स टू पूछेगा किससे बिलोंग करते हैं, और एक सेकेंडरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मांगेगा। तो सिंपली लॉगिन आईडी में कुछ नहीं करना, आप सिर्फ अपना पासवर्ड डालिए, ईमेल आईडी डालिए, मोबाइल नंबर डालिए और सिंपली यहाँ पे कैप्चा कोड डाल को कैप्चा कोड एंटर करके सिंपली आप यहाँ पे सबमिट कर दीजिए। आप जैसे यहाँ पे कैप्चा कोड डालेंगे तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने यहाँ पे आपका register with F O S C O S यहाँ पे आ चुका है और आपकी एक लॉगिन आईडी क्रिएट हो चुकी है। ये जैसे लॉगिन आईडी स्टार्टिंग में क्रिएट हुई थी वही लॉगिन आईडी है, बस पासवर्ड यहाँ पे आपको सिंपली अपना याद रखना है ताकि जब सर्टिफिकेट इशू होगा तो आप अपना जो है अपना सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे इजीली लॉगिन करके डाउनलोड वगैरह कर सके। उसके बाद में।
गाइस नेक्स्ट स्टेप पे आपको सिंपली यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कराने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया था आपको फोटो डालनी है, एक आइडेंटिटी प्रूफ डालना है और एक प्रूफ ऑफ प्रीमाइस लगानी है। तो फोटो के अंदर आप सिंपली अपना जेपीजी, पीडीएफ कोई भी फॉर्मेट यहाँ पे लगा सकते हैं। लेस देन थ्री एमबी यहाँ पे साइज होनी चाहिए। आइडेंटिटी प्रूफ के अंदर आधार कार्ड यहाँ पे बेस्ट रहेगा, बाकी अगर पैन कार्ड है तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके अलावा इस प्रूफ ऑफ प्रीमाइस में जैसे मैंने बताया कि आप यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल की कॉपी लगा सकते हैं एनओ की, एनओसी के साथ में, या आपके पास में कोई भी एनओसी वगैरह पड़ी हुई है म्युनिसिपल पार्टी से, या फिर लेट सपोज आपने कोई रेंट एग्रीमेंट वगैरह बनवा रखा है तो वो आप प्रूफ ऑफ प्रीमाइस का यहाँ पे जो है रिकॉर्ड अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस सिंपली यहाँ पे आपको online payment gateway through Razorpay simply यहाँ पे चूज आउट करना है जो कि बेस्ट पेमेंट गेटवे है, और आपको सिंपली प्रीव्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। तो आप सीधा ही यहाँ पे एक बार प्रीव्यू दिखाएगा, फिर सीधा ही यहाँ पे आपको पेमेंट के ऑप्शन के ऊपर लेके जाएगा। यहाँ पे आप UPI, debit card, net banking किसी के भी मोड के थ्रू आप यहाँ पे सौ रुपए प्लस जो भी कन्वेंस चार्जेस लग रहा होगा उसका आप पेमेंट कर सकते हैं। ये सिर्फ एक साल की फीस है, पांच साल के लिए अप्लाई करेंगे तो ये पांच सौ रुपए बन जाएगा। सो गाइस जैसे आप यहाँ पे पेमेंट करेंगे तो आपकी स्क्रीन के सामने इस टाइप की यहाँ पे जो एक रिसिप्ट निकल के आ जाएगी। ये सिंपली यहाँ पे आपकी पेमेंट की रिसिप्ट है और कुछ भी नहीं है, तो इसको आप संभाल के यहाँ पे एज ए पीडीएफ जो है रख सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो चेक करने के लिए सिंपली आपको कुछ भी नहीं करना, आपको यहाँ पे फ्रंट पेज के ऊपर आना है, यहाँ पे एंटर एप्लीकेशन नंबर और रेफरेंस नंबर बताएगा। तो आपकी जो रिसिप्ट यहाँ पे जनरेट हुई थी उसके अंदर एक यूजर आईडी दिया होता, सिंपली एप्लीकेशन नंबर दिया होता, वो सिंपली यहाँ पे आप डाल के कैप्चा कोड डाल के आप अपना स्टेटस चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से सिंपली आपको स्टेटस भी दिखा देगा कि यहाँ पे स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन के अंदर आप देख सकते हैं स्टेज वन लिखा हुआ है, प्रोसेसिंग टू बी इनिशिएटेड, यानी जस्ट आपकी एप्लीकेशन अभी प्रोसेसिंग के अंदर है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आप लॉगिन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपली अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है और जब एप्लीकेशन बनाते टाइम पे आपने जो पासवर्ड डाला था वो आप सिंपली पासवर्ड डालिए, अपना कैप्चा कोड डाल दीजिए और साइन इन कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार बटन आपको दिखेंगे। यहाँ पे आपको दिखेगा एक incompleted application, submitted application with the successful payment, revert application by the authority और लास्ट बटन है इशूड का। तो ये जो इशूड वाला बटन है, जैसे आपका सर्टिफिकेट इशू होता है आपको ईमेल के ऊपर भी अलर्ट आता है और इस इशू वाले टैब के अंदर आपको अपना सर्टिफिकेट दिख जाएगा। सो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस टाइप की मेल्स मिल जाती है, FSSAI registration certificate issue, और इसके अंदर बेसिकली आपका सर्टिफिकेट वगैरह भी जो है मेंशन होता है। तो इसको आप यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं जैसे इशू वगैरह होता है। तो आप देख सकते हैं इस टाइप का आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट दिखता है। यहाँ पे आपके सिंपली आपने जो फोटो अपलोड की होती है वो फोटो लग जाती है, यहाँ पे क्यूआर कोड होता है, यहाँ पे आपको अपना फर्म का नाम वगैरह ये बेसिक चीजें देखने को मिल जाती है। और ये सिंपली तीन से चार पेजों का होता है। तीसरे चौथे पेज पे आपको ये भी दिख जाता है कि आपने कितनी फीस, फीस वगैरह पे कर रखी है और ये जो सर्टिफिकेट है उसकी वैलिडिटी कहां से लेकर कब तक है। इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप जो यहाँ पे अपना फूड लाइसेंस बेसिकली अप्लाई कर सकते हैं। बाकी गाइस अगर आप लोगों को कोई भी यहाँ पे डाउट से प्रॉब्लम है तो आप हमारे कंसल्टेंट से भी यहाँ पे जो अपनी क्वेरीज वगैरह पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। So guys hope you like this video. अगर आप लोगों के को, कोई भी डाउट्स वगैरह है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी यहाँ पे बता सकते हैं। और यार प्लीज हमारे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thank you very much.